मुवी की स्टार्टिंग में हमारे हीरो जोनस को एक पेपर पे साइन करने को का जाता है लेकिन उसकी बीवी को टॉर्चर करने के बाद वो हां कर देती है और वो साइन कर देता है उसी पेपर के तरथ उसे साइबेरिया के बीच बीच बनी एक कंसंडरेशन जेल में और चोटी बातों पर लोगों को मार दिया जाता है उस जेल में केदियों से जंगलों से लकडी कटवाई जाती है और खानों में काम करवाई जाता है तभी कुछ केदि वहां से भागने का प्लान बनाते है खाना इकट़ा करते है और एक रात को तुफान की रात को मोका दे जैसे वो लेक के पास जाके मंगोलिया चले जाते हैं। एक तुफान की रात में एक दोस्त इनके कम दिखाए देता है, वो उस बर्फ में जम जाता है और उसकी वहीं टेथ हो जाती है। फिर भी वो अपना सफर आगे रखते हैं। वो एक गूफा में देखते हैं, कुछ भेडियों ने एक शिकार किया होता है। वो जील के किनारे नहाते हैं, कपड़े दोते हैं, क्योंकि वो कई महीनों से नहीं नाये होते हैं, और एक जील के बर्फ वाले हिस्से को वो दोड़ के पार करते हैं, वो शहरों से दूर रहते हैं, क्योंकि वो शहरों के पास उन्हें पकड़ने का चांस होता है, तभी उनका में पहुंचते हैं, वहां देखते हैं कि एक हड़ियों मिलती है उन्हें जिनकी खौपड़ी पर गोलियों के निशान होते हैं, वहां भी उन सब को मार दिया गया था और उस मट को पूरी तरह से तोड़ दिया होता है, फिर भी वह अपना सफर जारी रखते हैं, क्योंकि अधार्मिक और भगवान में श्रद्दा वाले लोग जाते हैं, वह लड़की उनके साथ एक अच्छी दोस्त बन जाते हैं, वह सारे एक तरह से फैमिली होते हैं, वह तपते रेगिस्तान में जलते हैं, और तभी उन्हें वहां एक कुवा मिलता है, वह कई दिनों से प्या सुच जाते हैं, और वहीं पर उसकी डेथ हो जाती हैं, इसी तरह से एक और ग्रूप उन्हें से हट जाता है, तभी फिर भी वह अपना सफर आगे रखते हैं, और उसी के बाद एक दूसरा दोस्त भी उनका मर जाता है, दीर दीरे वह चलते चलते चीन की दिवार के पास प पिचूर जाते हैं, जैसे ही वह इंडिया पहुंचते हैं, उनका बहुत भव्य स्वागत हुआ होता है, इतने लंबे सफर में कभी उन्होंने ऐसा एकसेप्ट नहीं किया होता है, तभी तो हमारा देश महान होता है, अथिती देवो भो, उसी तरह उन्हें देश में रखा जाता है, और जब पॉलेंड फ्री हो जाता है, कॉम्मिनिस्ट गवर्मेंट से, तब वह हमारा लीड हीरो जोनस अपने घर पहुंचता है, तब तक वह बुड़ा हो चुका होता है, और उसकी पत्नी भी बुड़ी हो चुकी होती है, लेकिन वह अपनी पत्नी को माफ कर दे क्योंकि वह उसने जो भी किया था उस पाइम बस टॉर्चर के कारण किया था और इसी तरह दोनों खुशी-खुशी रहने लगते हैं